नमस्कार, अजय एस्ट्रोमनी में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट, आपकी दोस्त, आप सभी के साथ दीक्षा। आज हम बात करेंगे चीन में गेहूं सहित खाद्यान्न उत्पादन बढ़ने की जो उम्मीद है उसके बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इससे आपको पूरी जानकारी टाइम टू टाइम मिल जाती है। और साथ ही में और अधिक जानकारी के लिए आप हमें संपर्क कर सकते हैं हमारे दिए हुए इस नंबर पर। शुरुआत करते हैं आज की शो की कि विश्व स्तरीय अनाज सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए आने वाली गर्मी की फसल को चाइना बढ़ावा देने जा रहा है। दक्षिण चीन में फसल बहुत बढ़िया है और विश्व की बढ़ती मांग को देखते हुए वहां की सरकार ने इस पर अधिक जोर लगा दिया है। गौरतलब है कि रूस यूक्रेन युद्ध के चलते वैश्विक बाजारों में गेहूं की भारी किल्लत बन चुकी है। अफ्रीकन देशों के साथ साथ इजिप्ट में जबरदस्त हाहाकार मचा हुआ है, जिससे भारत द्वारा पिछले चार महीने के अंतराल रिकॉर्ड निर्यात कर नया कीर्तिमान हासिल किया जा चुका है। जी हाँ, इन हालातों को मद्देनजर रखते हुए अनाज सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अपनी उत्पादन क्षमता बढ़ाकर कोविड नाइन्टीन के बावजूद बम्पर फसल की उम्मीद जताई है। कृषि और ग्रामीण मामलों के मंत्रालय के अनुसार दक्षिण पश्चिम चीन में लगभग अस्सी प्रतिशत अनाज कट चुका है और यांगत्ज़ी नदी के मध्य निचले इलाकों में कटाई चल रही है। होंगहाई क्षेत्र में अनाज जो ग्रीष्मकालीन के उत्पादन में पिचहत्तर प्रतिशत योगदान करता है, उस क्षेत्र में भी फसल तैयार हो चुकी है और कटाई लगभग बीस जून तक लगातार रहेगी। इसका प्रभाव वैश्विक बाजारों पर सकारात्मक पड़ेगा, यानी कि अच्छा पड़ेगा तथा पिछड़ती ग्रीष्मकालीन फसल को देखते हुए चीन के हवेई प्रांत में उत्पादन जबरदस्त होगा। उक्त मंत्रालय का कहना है कि चीन की उत्पादन नीति पर किसानों को धन्यवाद देता हूं, जिन्होंने गेहूं का बेहतर उत्पादन इस खाद्यान्न के संकट के समय व कोविड नाइन्टीन महामारी के बावजूद किया। जी हाँ, कई क्षेत्रों में सर्दी के गेहूं की बिजाई देरी के बावजूद बाद के मौसम अनुकूल होने से फसल बम्पर हुई है। राष्ट्रीय खाद्य और सामरिक भंडार प्रशासन के आंकड़ों के मुताबिक गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य एक दशमलव पंद्रह से बढ़कर दो युआन प्रति किलो कर दिया गया है। मंत्रालय का कहना है कि उर्वरक, मशीनरी और श्रम की अधिक लागत के चलते गेहूं के भाव बाजार में दो दशमलव आठ युआन प्रति किलो हो चुका है और कुछ क्षेत्रों में तीन दशमलव दो युआन भी बोला जा रहा है। केंद्र सरकार ने ग्रीष्मकालीन अनाज उत्पादन के लिए छह अरब युआन से अधिक की राशि आवंटित की है और अनाज के हरित उत्पादन के समर्थन के लिए आठ सौ मिलियन युआन वित्त पोषण का आवंटन किया है। थी आज की रिपोर्ट। ऐसे ही अनेकों रिपोर्टों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, यानी कि अजय एस्ट्रोमनी के साथ, क्योंकि अजय एस्ट्रोमनी ही है जो आपको पूरी विश्लेषण के साथ हर जानकारी उपलब्ध करवाता है। आज के लिए इतना ही, नमस्कार। बने रहिए अजय एस्ट्रोमनी के साथ।